नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार के सितारे में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार के सितारे में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं आज का राशिफल, आज का share bazaar का अपडेट और आज का कमोडिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज आपका राशिफल कैसा देखने को मिल सकता है, कौन सी राशियां आज मुनाफा कमाएंगी, किन राशियों को किस समय पर कारोबार करके चलना सही रहेगा, किस समय पर ट्रेडिंग से बचना है और ज्योतिष के आधार पर आज share bazaar और कमोडिटी बाजार कैसा रहेगा। लेकिन इस पर नजर डालने से पहले आपको बता दें, आ गई है एक ऐसी ऐप जिसके थ्रू आप घर बैठे बैठे बिना किसी की फीस दिए, बिना कोई रजिस्ट्रेशन चार्ज दिए, फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट अपना घर से बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसकी ग्राहकी बढ़ा सकते हैं, सेल्स बढ़ा सकते हैं। किसी बात की टेंशन नहीं लेनी होगी कि ग्राहक कहां से आएगा, कैसे सेल बढ़ेगी, कैसे बिल जनरेट होंगे, कुछ नहीं करना है। आ गई है एक ऐसी ऐप, ऐप का नाम है my big bliss, MY my BIGBLISS, my big bliss. इस ऐप के थ्रू बस आपको करना यह है, प्ले स्टोर पर जाना है, ऐप को डाउनलोड कर लेना है, स्टोर बनाना है। स्टोर बनाने के बाद अपने प्रोडक्ट्स चढ़ा देने हैं, जो भी प्रोडक्ट्स आप बेचना चाहते हैं, चाहे आप गृहिणी हो, चाहे आप एक कोई स्टूडेंट क्यों ना हो और एक अपनी कोई साइड इनकम जनरेट क्यों ना करना चाह रहे हो, आप इस ऐप के थ्रू पैसा कमा सकते हैं। और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन चार्ज या कोई भी फीस नहीं देनी होगी। शुरुआत कर लेते हैं यहाँ से आज के राशिफल की। तो राशिफल जानने के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं बाजार के जाने माने astro money guru colonel Ajay ji. Colonel Ajay ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
शुभ प्रभात अखिलेश राठी जी एवं मार्केट टाइम्स के सभी दर्शक बंधुओं, मैं colonel Ajay, CEO Ajay Astro Money Guru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 9 दिसंबर सन 2021। आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान, खतरे के घंटे, कृषि उपज के अंदर क्या संभावनाएं बन रही हैं कृषि जिंसों में, इसके अतिरिक्त share bazaar के अंदर क्या उतार चढ़ाव रहेगा और नॉन एग्रो कमोडिटीज के अंदर basemetals के अंदर क्या संभावना बनेगी, इस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे। सबसे पहले राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। दोस्तों, share bazaar हो या फिर कमोडिटी बाजार, या फिर कृषि जींस, इन सब की ट्रेडिंग के अंदर बहुत महत्वपूर्ण होता है कि आपका मुनाफा, और मुनाफा कमाया जा सकता है गिरते बाजारों में भी और नुकसान हो सकता है चढ़ते बाजारों में भी। तो अपनी राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान आप देख सकते हैं। सबसे भारतीय ज्योतिष में 12 राशियों को 4 तत्वों में डिवाइड किया गया है, अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल। अग्नि तत्व की 3 राशियां यानी मेष, सिंह और धनु राशि। आज आपके लिए दिन संभवतः मिश्रित रह सकता है। लाभ कमाने की स्थिति एक कदम आगे एक कदम पीछे इस तरह से बन सकती है, लेकिन कुल मिला के आज का दिन आपके लिए शुभ और मंगलकारी रह सकता है। 2 से 3 बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। पृथ्वी तत्व की 3 राशियां वृषभ, कन्या और मकर राशि, ये 3 राशियां आज लाभ कमाने की स्थिति में रह सकती हैं। मुनाफा बढ़ सकता है, आपके लिए गए निर्णय सही साबित हो सकते हैं, लेकिन 3 से 4 बजे के बीच में रखिए अतिरिक्त सावधानी। वायु तत्व की 3 राशियां 3, 7 और 11 यानी मिथुन, तुला और कुंभ राशि, आपके लिए दिन आज अच्छा रह सकता है, मिश्रित रह सकता है, लाभ कमाने की स्थिति में रह सकते हैं, लेकिन <coughs> माफ कीजिएगा, <coughs> लेकिन आया हुआ मुनाफा तुरंत वसूल कर लीजिएगा। ज्यादा लंबा मुनाफे की लालच में मत रहिएगा, अन्यथा आया हुआ मुनाफा नुकसान में बदल सकता है। 4, 8, 12 यानी कर्क, वृश्चिक और मीन राशियां आपके लिए जल तत्व की राशियां हैं। ये आपके लिए संभवतः आज मुनाफा वसूल ना कर पाए, आपको अतिरिक्त सावधानी रखनी चाहिए। ये था राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। एक विशेष अपडेट, सन 1980-81 में जन्म लेने वाले सभी कारोबारी के लिए सन साल 2022 एक महत्वपूर्ण निर्णायक साल साबित हो सकता है। जन्म पत्रिका में कमजोर ग्रह निश्चित रूप से आपको परेशान कर सकते हैं। आया हुआ और कमाया हुआ अब तक का लाभ, नाम और शोहरत पानी में जा सकती है, लेकिन मजबूत ग्रह आपको नए अवसर प्रदान कर सकते हैं और लंबी छलांग के लिए आपको तैयार कर सकते हैं आने वाले समय के लिए। तो अपनी जन्म पत्रिका के ग्रहों को भी अवलोकन अवश्य कर लीजिए। जी अखिलेश जी।
जी, तो ये तो हमने कर्नल जी से जाना था कि आज का राशिफल कैसा रह सकता है, कौन सी राशियां लाभ कमाने की स्थिति में रह सकती है और किन राशियों को आज संभलने की जरूरत है। ये से कर्नल अजय जी बात करें अगर कमोडिटी के बाजार की, तो कमोडिटी बाजार में आज कृषि फसलों का बाजार कैसा देखने को मिल सकता है? सबसे पहले आपसे ग्वार के ऊपर जानना चाहूंगा, क्योंकि हमने ग्वार में 13,000 की रैली निकलने के बाद वायदा बाजार में 9,700 9,600 तक के निचले स्तर आते देखे हैं, लेकिन अब देख रहे हैं कि ग्वार एक बार फिर से वायदा बाजार में तेजी दिखलाता नजर आ रहा है, 10,500 के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। और कल भी आपने बता दिया था कि ग्वार में तेजी बनती नजर आएगी और आज हम देख रहे हैं ग्वार में तेजी बनती नजर आ रही है। लेकिन अब यहां से आगे क्या यहां से आगे भी ग्वार में तेजी रहेगी?
देखिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपको कल भी मैंने आपको आपने बड़ा विशेष ख्याल दिया था और मैंने यही कहा था कि गवार के फंडामेंटल मुझे बहुत मजबूत नजर आ रहे हैं और इसमें कोई स्पेकुलेटिव गतिविधियों की वजह से कुछ समय के लिए इसके अंदर परेशानियां नजर आ रही हैं। कल भी गवार सीड 5800 जो वायदे बाजार के अंदर 5826 के ऊपर बंद हुआ था और कल मैंने कहा था कि इसके अंदर तेजी के आने वाले एक आध दिन के अंदर तेजी बन सकती है। देखिए, गवार सीड ने आज 82 रुपए की तेजी दिखा दी है और ये 5908 का ऊपर का स्तर लगा दिखाई दे रहा है और गम के अंदर भी तेजी दिखाई दे रही है और ये गवार गम जो है 10,555 रुपए का तेजी दिखा रहा है, जो 224 रुपए की तेजी, 224 रुपए की तेजी के साथ में मुझे लगता है कि आज गवार सीड में तेजी नजर आएगी। और जहां तक थोड़ा सा अभी फंडामेंटल की तरफ और हम दोबारा रिपीट कर दें, क्योंकि जो भी दर्शक बंधुओं ने हमारे पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं तो इनके अंदर भी एक बार रिमाइंड हो जाएगा। पिछले साल यदि हम देखें तो सन 2020 में गवार गम का निर्यात लगभग 1061 करोड़ रुपए का हुआ था और आमदनी जो थी वो लगभग 14.20 करोड़ डॉलर की थी और सन 2021 में अब तक 1631 करोड़ रुपए का निर्यात हुआ है और 22 करोड़ तक की इसकी आमदनी पहुंच गई है। अतः लगभग 55% की अधिक गवार गम की निर्यात अभी तक बढ़ोतरी दर्ज हुई है। ये विशेष ध्यान देने वाली बात है। और गवार सीड और गवार गम के अंदर जो महत्वपूर्ण है, लगातार चाइना से, यूएस से, मिडिल ईस्ट से, मध्य पूर्व के देशों से अच्छे ऑर्डर निर्यातकों के पास बताए जा रहे हैं और माल जो गवार सीड का है वो पूरा माल अभी बाजार में उपलब्ध ही नहीं है। अच्छी क्वालिटी का गवार बाजार में उपलब्ध नहीं है। ब्लैक यानी काला गवार तो फिर भी उपलब्ध है, लेकिन जो ब्राउन का और ये व्हाइट कलर का जो अच्छी क्वालिटी का, बेस्ट क्वालिटी का गवार पूर्ण उपलब्ध नहीं है। ये एक महत्वपूर्ण ग्राउंड रियलिटीज है, सच्चाई है। और गवार के जो उत्पादक हैं या किसान हैं, ग्रोवर्स हैं, इसके अतिरिक्त कारोबारी हैं, ये इस सत्य को बहुत अच्छी तरह से जान सकते हैं। लेकिन NCDEX के ऊपर जिन्होंने मंदी कर कर अब माल बेचा है, अब देखने में ये आएगा कि वो डिलीवरी कैसे देंगे। तो डिलीवरी देनी पड़ेगी, यदि डिलीवरी नहीं दी तो उसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा। ये मेरा अनुमान है। दोस्तों, हमेशा याद रखिएगा, किसी भी विशेषज्ञ को आप सुनते हैं उसका वो सिर्फ एक अनुमान जाहिर कर सकता है।
भविष्य के अंदर क्या बहुत ज्यादा होगा या नहीं होगा वो तो एक भविष्य बताएगा, लेकिन मेरा अनुमान यही है गवार सीड के अंदर आज तेजी बन सकती है। दूसरी कमोडिटी जिसमें हम लोग तेजी की बात करते हैं, धनिया बहुत तेजी से फ्लक्चुएट कर रहा है। कोरिएंडर कल 8,776 पे बंद हुआ था और आज ये 8,800 8,880 यानी 8,880 के ऊपर इसने ट्रेड किया है। बहुत तेजी से फ्लक्चुएट कर रहा है, ये भी एक महत्वपूर्ण है। लेकिन धनिए के फंडामेंटल भी बहुत मजबूत हैं और इनके ऊपर भी बिकवाली करने से बचना चाहिए, यही मेरा कहना है। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल अजय जी। कर्नल अजय जी, ग्वार के साथ साथ आपने पहले भी मसालों के बात की रहे हैं अगर, तो मसालों में आप तेजी में रहे थे। आपने काली मिर्च, लाल मिर्च में तेजी बताई थी और हमने तेजी बनती देखी थी। आपने धनिया में तेजी की संभावना बताई थी, हमने वो भी बनते देखी थी। और आज देखने धनिया एक बार फिर से वायदा बाजारों के अंदर तेजी के साथ कारोबार करता नजर आ रहा है। 8,800, 8,900 के करीब धनिया का वायदा बाजार ट्रेड करता नजर आ रहा है। कर्नल अजय जी, अब यहां से धनिया में आगे कैसा रुझान रहेगा? क्या धनिया में आगे अभी और तेजी देखने को मिल पाएगी?
देखिए, धनिया के जो कारोबारी हैं और NCDEX पे काम करने वाले हैं या फिजिकल ट्रेड में काम करने वाले हैं, दोनों के लिए एक अतिरिक्त, दोनों के लिए अलहदा वो होता है। मुझे लगता है कि धनिए के अंदर घबराने की आवश्यकता नहीं है, इसके फंडामेंटल बहुत मजबूत है, डिमांड अच्छी रह सकती है और सप्लाई की पोजीशन थोड़ी टाइट की संभावना बन सकती है। तो मुझे लगता है कि धनिए के अंदर कोई बहुत बड़ी मंदी मुझे काफी तेजी नजर नहीं आती है। फ्लक्चुएशन जरूर रहेंगे, उतार चढ़ाव जरूर होगा, क्योंकि यदि उतार चढ़ाव नहीं रहेगा तो बाजारों के अंदर व्यापार व्यवसाय नहीं होता है, क्योंकि कोई खरीदेगा तभी जब कोई बेचेगा, और जब तक खरीदार नहीं होगा तो बिकवाल बेचेगा किसको। तो ये खरीद और फरोख्त यानी खरीद और बिक्री दोनों होगी, लेकिन धनिए के अंदर मेरे मतानुसार मंदी करना उचित नहीं है। जी अखिलेश जी।
जी, तो कर्नल अजय जी के मुताबिक धनिये में घबराने की जरूरत नहीं है, धनिये में अभी मंदी बनती नजर नहीं आएगी। कर्नल अजय जी, यहीं से बात करें अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन पर आपने कल ही Market Times TV के माध्यम से बताया था, सोयाबीन पर काफी अच्छा विश्लेषण दिया था। आज देख रहे हैं कि आज भी सोयाबीन सस्टेन होकर चल रही है, तेजी की ओर ही लग रही है वायदा बाजारों के अंदर। आपके मुताबिक जिस हिसाब से इस बार जो सोयाबीन है उसके आंकड़े ज्यादा बताए जा रहे हैं कि सोयाबीन का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले सोपा के अनुसार लगभग 14 से 15% ज्यादा रह सकता है, सरकारी अनुमान सोपा के आंकड़े से भी ज्यादा है। और दूसरा, पोल्ट्री इंडस्ट्री आयात की मांग कर रही है। आपको क्या लगता है, जब घरेलू स्तर पर ही, जब अपने घर में ही सब कुछ सामान मौजूद है, तो क्या तब भी विदेशों से खरीदना सही रहेगा? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि विदेशों के लोगों की इनकम बढ़ाने की जगह अपने किसानों की इनकम बढ़ाई जाए और सरकार के 2022 तक किसानों की इनकम दोगुनी करने के लक्ष्य में इसमें योगदान दिया जाए?
अखिलेश जी देखिए, बहुत अहम सवाल आपका है। जब सरकारी आंकड़े सोयाबीन के बहुत सकारात्मक हैं, सोपा ने भी 119 लाख टन के आंकड़े जारी कर दिए हैं और बड़ी मजबूती से जारी किए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि कहीं भी आयात की कहीं भी आवश्यकता होगी।
जी।
अब सवाल यह होता है कि यदि सरकार इंपोर्ट ड्यूटी में कुछ और कमी करती है, आयात की अनुमति देती है, जो पोल्ट्री फार्म यानी मुर्गी पालक हैं उनकी बात को सुन के आयात की अनुमति देती है, तो फिर मेरा एक प्रश्न है कि फिर इन सरकारी आंकड़ों की जरूरत क्या है? फिर सोपा जैसी इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के उन आंकड़ों की विश्वसनीयता क्या है? जब आपके पास 10 से 15% आपने बताया कि प्लस आपके पास फसल है, आपके पास उत्पाद है, तो फिर आयात की जरूरत क्या है? आपके घर के अंदर जब पर्याप्त साधन है तो आपको बाहर से क्यों करनी पड़ेगी? मुझे याद है कि पुराने जमाने के अंदर जो अक्सर लोग एक कहावत कहते थे कि कोई जब भैंस का कोई चोर होता था तो यदि वो भैंस चुराने आता था तो यदि उत्तर के अंदर वो भैंस ले जाता था, दक्षिण के अंदर वो भैंस की जो गले के अंदर जो घंटी होती थी उसको उतार के जो दूसरा चोर होता था वो दक्षिण दिशा के अंदर ले जाता था घंटी बजाते हुए, और जबकि असली चोर जो है वो भैंस को उत्तर दिशा में ले जाता था। यानी दिशा भ्रमित करने का प्रयास होता था, जिससे आसानी से वह चोर अपना कार्य कर लेता था। मेरा उद्देश्य किसी को चोर साबित करना नहीं है। मेरा उद्देश्य एक ये मामूली सी एक पुरानी घटना या पुरानी कहावत को या गांव के लोगों की बात बताने का है कि अक्सर जहां पर निशाना लगाना होता है वहां पर बात नहीं होती है, दूसरी तरफ ले जाया जाता है। और ये लड़ाई के मैदान के अंदर भी उतना ही कारगर ये फार्मूला है जिसे हम फॉल्स फ्रंटेज कहते हैं कि यदि हमला उत्तर दिशा में करना है तो गतिविधियां दक्षिण दिशा में दिखानी होती है ताकि दुश्मन उसे भ्रमित हो जाए और अपनी फौज वो दक्षिण दिशा में भेज दे और उत्तर के अंदर फौज पूरी नहीं पड़े और आप वहां पे आप हमला करके वहां पे आप अपना कब्जा कर लें। ये एक बहुत पुरानी, सदियों पुरानी परिपाटी रही है। यदि महाभारत का भी युद्ध देखें आप कि अभिमन्यु को मारने के लिए, उसका वध के लिए उसको तो अर्जुन को वहां से हटाया गया था ताकि अर्जुन चक्रव्यूह के अंदर अभिमन्यु की सहायता ना कर पाए। ऐसा सा कुछ बाजारों में भी अक्सर देखने को मिलता है कि आंकड़े कुछ और दिखाई देते हैं, ग्राउंड रियलिटीज कुछ और होती हैं और जनता या व्यापारी कुछ और करते नजर आ रहे हैं। तो पॉइंट यह है कि मैं बिल्कुल ये बड़ी मजबूती से कहना चाहता हूं कि जब आपके पास पर्याप्त सोयाबीन है तो फिर आयात की जरूरत क्या है, या फिर कहिए कि ये ना ये आंकड़े विश्वसनीय नहीं है। और जहां तक सवाल सोयाबीन की प्राइसिंग का अप एंड डाउन है, वो सोयाबीन की price का की तेजी मंदी का आपके पास कोई तरीका नहीं है रोकने का, क्योंकि सोयाबीन की जो प्राइसिंग है वो इंटरनेशनल मार्केट से चलती है। आप सिर्फ इंपोर्ट ड्यूटी कम और ज्यादा कर सकते हैं, आप स्टॉक लिमिट लगा सकते हैं, आप इंपोर्ट कर सकते हैं। और होता यह है कि जैसे ही भारत इंपोर्ट ड्यूटी में कुछ कमी की घोषणा करता है तो सोयाबीन के जो निर्यातक देश हैं उतनी ही मात्रा के अंदर या उसके आसपास मात्रा में अपने प्राइसिंग बढ़ा देते हैं। गौरतलब है कि भारत खाद्य तेलों का या oil सीड का सबसे बड़ा इंपोर्ट करने वाला देश माना जाता है, क्योंकि हमारी जनसंख्या 135 करोड़ से अधिक है और हमें हमारे पास तिलहन की जो फसल है वो इतनी नहीं है कि हमारी आबादी को उसका पूर्ति कर पाए, तो हमें इंपोर्ट करना ही पड़ता है, इसमें कोई दोहराए और कोई शक नहीं है। और इन आंकड़ों को ही हम लोग मैनेज कर रहे हैं, जो लोग मैनेज करते हैं, और उससे ही भ्रम पैदा होता है और किसान हर जगह पिटता है। ये आप देखिए, मैंने आप market times TV channel के ऊपर पहले भी एक पॉइंट उठाया था कि जब सोयाबीन की दामों के अंदर 50-40% की गिरावट होती है तो आप MSP की बात करते हैं। MSP पे पहले भी सरकार को किसान ने माल नहीं दिया था, लेकिन एमआरपी जो मैक्सिमम रिटेल प्राइसिंग होती है खाद्य तेलों की, उसके ऊपर कौन नजर रखता है, ये मेरा एक पॉइंट है। MSP की आप बात कर रहे हैं, लेकिन एमआरपी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। ये बड़ी एडिबल oil कंपनीज हैं, अपनी मनमर्जी से इनके दाम घटाती है और बढ़ाती है। और गौरतलब है कि एमआरपी पर जब तक सरकार नजर नहीं रखेगी, उसके ऊपर पैनी नजर नहीं रखेगी, आम उपभोक्ताओं को फायदा नहीं मिलेगा और किसान को भी फायदा नहीं मिलेगा। और जो ये बिचौलिए हैं, जो बड़ी कंपनियां हैं, ये पूरा फायदा ले जाती है। आदि आप रुचि सोया को देख लीजिए, भारत के अंदर सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है, उसका जो 10, 12 और 15 रुपए का शेयर आज 1100 रुपए का शेयर हो रहा है। और कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उनके पास 98.8% की होल्डिंग है। सिर्फ 1.345% का जो है, मतलब 1.25% की जो होल्डिंग है वो जनता के पास है। और वो भी मजे वाली बात देखें कि वो भी है ना बैंक के पास गिरवी रखी हुई है जो 98% की जो है। तो जो ये कंपनियां पैसा, अकूत पैसा कमा रही हैं, इनके ऊपर कौन लगाम लगाएगा? इनकी एमआरपी पे कौन नजर रखेगा? सोया रिफाइंड oil जो आ रहा है उसकी तेजी के ऊपर कौन अंकुश करेगा? कोई नहीं कर रहा है।
सवाल यह है कि आप एमआरपी के ऊपर हम लोग चिल्ला रहे हैं, एमआरपी की बातें कर रहे हैं, लेकिन MSP करेक्शन, MSP के ऊपर बातें कर रहे हैं, लेकिन एमआरपी की कोई बात करने वाला नहीं है। तो मेरा Market Times के टीवी के माध्यम से यही कहना है, यही बताना है कि प्लीज एमआरपी के ऊपर मैक्सिमम रिटेल प्राइसिंग जो आम उपभोक्ता की है उसके ऊपर आप नजर रखिए, उसको कंट्रोल कीजिए, सारा खेल ऑटोमेटिक सुधर जाएगा। ये अखिलेश जी।
जी, तो कर्नल अजय जी के मुताबिक तो सोयाबीन में अभी कुछ गिरावट की संभावना नहीं है, सोयाबीन में जो बढ़त है वो आगे जारी रह सकती है। लेकिन उन्होंने जाते जाते बहुत ही अच्छी बात ये भी कही है सोयाबीन के ऊपर कि MSP की बात तो सभी करते हैं, लेकिन एमआरपी की कोई बात नहीं करता। किसानों की MSP पर सबकी नज़र रहती है कि MSP इतनी है उतनी है, किसानों को मिल रही है नहीं मिल रही, लेकिन एमआरपी जब उत्पाद पूरा फाइनल प्रोडक्ट बन जाता है किसी उत्पाद से, फॉर एग्जांपल जैसे सोयाबीन है तो सोयाबीन से सोयाबीन तेल बन गया या फिर sarson से sarson तेल बन गया, sarson तो बिक गई कम में और जो sarson तेल है वो बिक रहा है उससे ज़्यादा में, तो उस पर कौन नज़र रख रहा है, उनकी कीमतों पर कौन नज़र रखना है, ये एक बड़ा प्रश्न है। और दूसरा, जब सोयाबीन का उत्पादन इतना बताया ही जा रहा है तो भला फिर आयात की ज़रूरत ही क्या है, और पोल्ट्री को उस समय ही अपना स्टॉक बना लेना चाहिए था जब सोयाबीन नीचे में 1500, 1600, 1700 तक बिकती नजर आ रही थी। कर्नल अजय जी, सोयाबीन के साथ साथ बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल पर भी हमने हाल ही में तेजी बनती देखी है। जो बिनौला खल वायदा बाजार में 2400-2500 पर ट्रेड कर रहा था, अचानक से 2800 पर आया है और अब भी देख रहे हैं कि और आगे तेजी दिखाने को तैयार है। आपके अनुसार और ज्योतिष के अनुसार बिनौला खल आगे कितनी मंदी तेजी में रह सकता है?
देखिए, बिनोला <coughs> जो कॉटन सीड oil केक है, जो बिनोला खल है, कल 2774 पे बंद हुआ था, आज ये 2792 का इसने हाई लगा दिया है। देखिए, और बिनोला खल एक प्रमुख पशु आहार है जो कि हर पशुपालक को लेना ही पड़ता है, चाहे क्वांटिटी कम या वो ज्यादा कर दे, मैं भी महंगा है तब।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि अभी भी ये बिनोला खल के अंदर जो है मुझे कोई बहुत बड़ी कमजोरी की संभावना नजर नहीं आ रही है। हमने आपको कॉटन के ऊपर भी जब चर्चा की थी और उसके अंदर कपास खली के ऊपर भी बात हुई थी बिनोला खल की, और कॉटन सीड oil के ऊपर भी हमने अपडेट दिए थे, तो उस वक्त भी आपको याद हो सितंबर महीने के अंदर पूरा देश कपास के अंदर बड़ी मंदी में था। और आपको शायद मैं रिकॉल कराना चाहता हूं, उस वक्त भी कपास की प्रोडक्शन के ऊपर, कपास के उत्पादन के ऊपर, कपास की फसल के ऊपर बड़े लंबे चौड़े आंकड़े दिए गए थे। और संभवतः Market Times TV और कर्नल अजय अकेला एक पूरे बाजार में खड़ा था जो कह रहा था कि इस बार कपास के अंदर मंदी मत करो।
और विशेषकर 20 सितंबर के बाद में तो मंदी करनी ही नहीं चाहिए। गौरतलब है कि 20 सितंबर के बाद में लगभग 35-40% की अच्छी फसल के आंकड़े के बावजूद एक तरफा तेजी दर्ज हुई, जो कि सोयाबीन में नजर आई। और जितने भी मिलर्स थे, जिनर्स थे, और उन्होंने माल नहीं खरीदा, जिन्होंने हमारा चैनल या हमारी बात नहीं सुनी, आज वो सारे परेशानी में हैं। एक चीज। दूसरी एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु ये होता है कि कपास के अंदर भी अच्छी क्वालिटी का कपास आज भी उपलब्ध नहीं है। पहले ये होता था कि अभी 100% कपास होती थी तो उसके अंदर 20-30%, 15 से 20%, 25% क्वालिटी होती थी, लेकिन इस बार बिल्कुल उल्टा हो रहा है। अच्छा माल उसमें निकल ही नहीं रहा है। 60 से 65% और कुछ लोगों का तो 70 से 80% माल खराब की है, क्योंकि पिंक वॉर्म उसके अंदर कीड़ा भी लगा हुआ है, फसलें खराब भी हुई हैं। तो कुल मिला के अच्छी क्वालिटी का उपलब्ध ही नहीं है और इसका सीधा सीधा असर जो बिनौला खल है उसके ऊपर भी पड़ रहा है। तो इसके अंदर तेजी की संभावनाएं जारी रह सकती है। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल अजय जी, तो यानी कि अभी बिनौला खल यानी कि कपास खली में कुछ ऐसा सिनेरियो बनता नजर आ रहा है जिसकी वजह से बिनौला खल की कीमतों में जो तेजी है अभी ये हाल फिलहाल में आगे भी कर्नल अजय जी के मुताबिक और ज्योतिष के अनुसार आगे जारी रह सकती है। कर्नल अजय जी, कमोडिटी बाजार में अगर बात करें यहां से अगर नॉन agri में, तो नॉन agri कमोडिटीज में आज आपको क्या लगता है कि नॉन agri कमोडिटीज में आज किन किन कमोडिटीज के अंदर तेजी देखने को मिल सकती है?
अखिलेश जी, आपको याद होगा कल हमने बुलियन के अंदर तेजी की बात कही थी और सोने ने और चांदी ने दोनों ने मूवमेंट अच्छा किया।
जी
आज मुझे लगता है कि बेस, कल भी हमने कॉपर के ऊपर भी आपको चर्चा याद, बेस मेटल के ऊपर कहा था आपको कि मुझे अच्छा लग रहा है बेस मेटल यानी कॉपर, जिंक और लेड, ये सारे अच्छे मूवमेंट में होते नजर आ रहे हैं। आज मैं कॉपर के ऊपर मजबूती की धारणा को फिर दोबारा कहता हूं कि आज कॉपर के अंदर तेजी की संभावना बनती है, जिंक के अंदर भी आज तेजी की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन महत्वपूर्ण यह है क्योंकि कल शुक्रवार हो जाएगा और उसके बाद से 2 दिन की छुट्टी होगी, तो समय पर मुनाफा वसूल कर लेना हमेशा से ही बेहतर होता है। ये अखिलेश जी।
जी, तो यानी कि आज कर्नल अजय जी के मुताबिक बेस मेटल्स में कॉपर में और जिंक में तेजी बनती नजर आ सकती है। कर्नल अजय जी, इसके साथ बात करें अगर share bazaar की, तो आज share bazaar में कैसा माहौल बना रह सकता है? share bazaar में कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है?
अखिलेश जी, कल के हमारे शो में आपको याद होगा हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी में तेजी की बात कही थी।
जी
बैंक निफ्टी ने लगभग 450-500 पॉइंट की तेजी दर्ज हुई और जो स्टॉक्स हमने बैंक निफ्टी के कहे थे आपको, HDFC bank, ICICI bank, SBI, बहुत जबरदस्त उसने मूवमेंट किया। और विशेष तौर पे मैं Market Times के दर्शकों के लिए ये भी कहना चाहता हूँ कि हमारा रुझान, हमारा ध्यान सिर्फ फ्रंटलाइन स्टॉक्स में होता है, क्योंकि पेनी स्टॉक्स की जो हैं, यानी छोटे स्टॉक्स हैं, उसके अंदर खतरा बढ़ता है, उसके अंदर मुनाफा तो तेज हो सकता है लेकिन खतरा भी उसी मात्रा में बढ़ जाता है। और share bazaar के अंदर हमेशा ये कहावत है कि यदि आप अच्छे शेयर्स के साथ रहेंगे, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स के साथ रहेंगे, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स के साथ यदि आपने ट्रेड किया है तो आपको नुकसान की संभावनाएं कम होती है, मुनाफा चाहे थोड़ा सा कम हो जाए। यही चीज रखते हुए हम फ्रंटलाइन स्टॉक्स जो है, निफ्टी में बेस्ड स्टॉक्स हैं, उन्हीं के ऊपर ज्यादातर हम चर्चा करते हैं। आज मुझे लगता है कि मेटल स्टॉक्स जो हैं उसके अंदर थोड़ी सी तेजी बनी रह सकती है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जिसके अंदर प्रमुख है। इसके अलावा जो हम आज नजर रख सकते हैं कि oil एंड गैस के जो स्टॉक्स हैं, BPCL जैसे स्टॉक्स हैं, उनके ऊपर भी आप नजर रखें, उसमें भी तेजी हो सकती है। और जहां तक सवाल है कि निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर जो कि इंडेक्स में ट्रेड करते हैं, जो भी कारोबारी या मार्केट विशेषज्ञ इस प्रोग्राम को ध्यान से देखते हैं, समझते हैं, मुझे लगता है कि आने अब थोड़ी सी सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि पिछले <coughs> सप्ताह बड़ी तेजी से उतार चढ़ाव रहा बाजारों के अंदर, ओमिक्रॉन का एकदम से भय पैदा हो गया था और बहुत तेजी से बाजारों के अंदर 1-1 हजार पॉइंट के सेंसेस के अंदर गिरने लगभग 280 290 पॉइंट एक एक दिन के अंदर निफ्टी गिरी भी थी। मुझे लगता है कि अगला सप्ताह जो आने वाला है ये बहुत महत्वपूर्ण होगा। मैं चाहता हूं कि दर्शक इस चीज को बहुत ध्यान से सुने और समझें। अगला सप्ताह के अंदर शुरुआत के अंदर कुछ कमजोरी की संभावनाएं बन सकती हैं और तो इसलिए थोड़ा सा मुनाफा वसूली हो सकती है। और याद रखिएगा, बाजार के अंदर जब तक तेजी के साथ में मुनाफा वसूली ना आए वो बाजारों के अंदर कभी भी ठीक नहीं होता। जैसे ECG आप देखते हैं कि यदि आप फ्लैट चलता रहे, तेजी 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 तेजी, या फिर मंदी फिर मंदी फिर मंदी, तो वो फिर वो बाजार खत्म हो जाते हैं। तो बाजार के अंदर तेजी और मंदी, उतार या चढ़ाव, खरीद और फरोख्त, ये दोनों ही यदि रहेंगे तो बाजार हमेशा जिंदा और लाइव रहेंगे। लेकिन पॉइंट ये है कि मार्केट विशेषज्ञों का यही फर्ज है, यही बताना है कि यदि तेजी आ रही है तो तेजी की बात करें और मंदी आ रही है तो मंदी आने से पहले बताएं, क्योंकि जब मंदी आ जाती है तो पूरा बाजार मंदी पे बात करने लगता है, जब तेजी आ जाती है तो पूरा बाजार तेजी पे बात करने लगता है। लेकिन फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी संभवतः विश्व में एकमात्र तरीका, साधन या टूल है जो आपको तेजी आने से पहले तेजी बोलती है और मंदी आने से पहले मंदी बोलती है। यही इसकी विशेषता है जो हमारी भारतीय पद्धति जो सदियों से प्रैक्टिस होती आ रही है। जब यूरोप के अंदर या अमेरिका के अंदर डाउज थ्योरी या जापान के अंदर कैंडलस्टिक थ्योरी या जो थी, ये 1700 और 19वीं शताब्दी से थी, जबकि हमारी फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी की जो मेथोडोलॉजी है ये 7वीं और 8वीं शताब्दी से पहले से इसके प्रमाण हैं। तो तो हमारा मूल उद्देश्य यही है कि भारतीय पद्धतियों की जो सटीक विश्लेषण करने की शक्ति क्षमता है वो आपको हर रोज लाइव प्रस्तुत की जाए, ताकि भारत विश्व गुरु क्यों था इसका जवाब आप सबको मिले। और यही मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, यही मेरा आपसे अनुरोध है और गुजारिश है कि भारतीय पद्धतियों को आप प्रमोट करें। हमारी संस्कृति, हमारी विद्या, हमारी भाषा, ये जो बुरी तरह से पिटिया पिटाई खाई है कुछ सदियों से विदेशी आक्रमणकारियों से, इन्होंने हमारे को हर जगह खत्म करने का प्रयास किया था। लेकिन कहा जाता है सृष्टि में आप किसी को समूल नष्ट नहीं कर सकते, कुछ अवशेष बचते हैं और इन अवशेषों को ही सहेजने का काम हम लगातार पिछले 25 सालों से कर रहे हैं और मार्केट के हर फील्ड में जाकर इसकी श्रेष्ठता साबित करने का हमारा पुरजोर प्रयास है। और ये आपसे अनुरोध है कि आप इन प्रोग्राम्स को देखें, समझें, यदि पसंद आए तो लाइक करना अवश्य भूलिए और अपने इस मित्र को जरूर इसको फॉरवर्ड करें। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल अजय जी, तो जैसे कि कर्नल अजय जी ने बताया कि share bazaar में आने वाला कारोबारी सप्ताह थोड़ा उठापटक वाला, उतार चढ़ाव वाला, थोड़ी कमजोरी वाला जारी रह सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया कर्नल अजय जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। तो फिलहाल बाजारों के सितारे में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।
झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।